नमस्कार, हाय, बैक अगेन। देखिए दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको वैक्सीनेशन लगवानी पड़ेगी और आप अगर वैक्सीन नहीं लगाएंगे तो आपकी, आपको सैलरी नहीं दी जाएगी, आपकी सैलरी को अवरुद्ध किया जाएगा, होल्ड पर डाला जाएगा जब तक आप वैक्सीन को नहीं लगवाएंगे। अगर ऐसा कोई आदेश, सर्कुलर या नोटिस आपके पास आता है तो आपके पैरों तले जो जमीन है ना, वो निश्चित तौर पर खिसकनी खिसकनी है। ऐसा ही कुछ आदेश आया था झारखंड में। झारखंड के कर्मचारी को कहा गया था कि साहब आपको कोरोना की वैक्सीन लगवानी है, अगर टीका नहीं लगवाएंगे तो आपकी जो सैलरी है वो अवरुद्ध हो जाएगी, होल्ड पे पड़ जाएगी। <laughs> अब जब ऐसा अमूमन कोई सर्कुलर आएगा जो झारखंड में हुआ वो कहीं भी हो सकता है, यानी कि इसका विरोध हुआ। जब इसका पर्याप्त लेवल पे विरोध होने लगा ना, बहुत ज्यादा विरोध हुआ, तो इस सर्कुलर को वापस लिया जाने लगा। लेकिन इस सर्कुलर, सर्कुलर को वापस लेने के बाद की बात की बात है, लेकिन ऐसा सर्कुलर दे देना मुझे ठीक नहीं लगता। आप किसी को कोई चीज नहीं थोप सकते हैं, पहली बात। आ, दूसरी बात मैं आपको बता दूं पूरी कहानी क्या है। ये द वायर की न्यूज है, वहां से आप लोग देख सकते हैं। आदेश में यह था कि स्वास्थ्य विभाग के कर्मियों को, जिसमें चेतावनी देते हुए लिखा गया था कि कार, कर्मी, कार्यालय आदेश ज्ञापक नाइन्टी पंद्रह एक दो हजार इक्कीस का सर्कुलर था। निर्देश में लिखा था जो सरकारी सेवक हैं कोविड नाइन्टीन का टीका नहीं लगाए हैं वे शीघ्र अतिशीघ्र कोविड का टीका लगवाएं। टीका नहीं और कोविड नाइन्टीन का टीकाकरण नहीं लेने की स्थिति में अगले आदेश तक संबंधित सरकारी सेवकों का जो वेतन है वो अवरुद्ध कर दिया जाएगा। और ये सब बात आती है, विरोध होता है, इस सर्कुलर को वापस ले लिया जाता है। देखो पूरी बात मैं आपको बताऊं, यहाँ पे लिखा था कि टीकाकरण के पहले दिन कोडरमा जिले के दोनों केंद्रों पर सौ सौ लोगों की वो कम से कम टीकाकरण करने का टारगेट था, लेकिन ये टीका जो टारगेट था करने का वो अचीव नहीं हो पाया, वो शॉर्ट पड़ जाता है। कितना हो जाता है, दो सौ के स्थान पर सिर्फ एक सौ उनतीस लोगों ने ही टीकाकरण कराया था। पहली बात, केंद्र सरकार पहले फ्रंटलाइन वर्कर को वैक्सीनेट, वैक्सीनेट करेगी, डॉक्टर्स को, फिर आर्मी को, सबको करेगी तकरीबन, ठीक है। फिर जो उसका पैसा आएगा वैक्सीनेट करने में वो सरकार उठाने वाली है शुरुआत के टीकाकरण के लिए, आप सभी को पता है, ठीक है। महाराष्ट्र में अकोला और बुलढाना जिले में कोविशील्ड टीका लगवाने के एक दिन बाद रविवार को ही सात व्यक्तियों के मांसपेशियों में दर्द होता है, बुखार होता है, कुछ ऐसे सिम्टम्स आते हैं, फिर उनको उनको फिर अस्पताल में भर्ती कराया जाता है। कोविशील्ड टीका लगवाने वाले चंद लोगों ने हाथ पैर में दर्द, बुखार की शिकायत की है। वैक्सीनेशन को लेकर तीसरी खबर भी है कि एक व्यक्ति ने वैक्सीन ली थी जो कि वार्ड, वार्ड बॉय था, उसकी मौत हो जाती है। अब मौत वैक्सीन को लेने के बाद हुई तो इसकी पुष्टि करने के लिए सरकार बोलती है कि हम ठीक है, आ, हम इसका पोस्टमार्टम कराते हैं। पोस्टमार्टम में आता है कि इस व्यक्ति की जो मृत्यु थी वो हार्ट अटैक की वजह से हुई थी, हार्ट अटैक की वजह से हुई थी। सरकार ने फिर राहत की सांस ली और कहा कि लोगों का विश्वास कम से कम अब लौट करके आ जाएगा। अब देखो एक सिंपल सी बात मैं आपको बता दूं, जो अभी आपने कुछ दिनों पहले देखा होगा कि कोविड को लेकर के मास वैक्सीनेशन चल रहा है, इन सबको दिया जा रहा है, उनका अनुभव जाना जा रहा था। तो एक डाटा निकल के आया है कि पहले दिन तकरीबन एक लाख पैंसठ हजार सात सौ चौहत्तर सात सौ चौदह लोगों को वैक्सीन की खुराक दी गई थी। सोलह जनवरी के टीकाकरण अभियान के शुभारंभ के बाद इसे साइड इफेक्ट के मामले भी सामने आए सामने आए हैं।
बावन साइड इफेक्ट के मामले भी सामने आए हैं। एक व्यक्ति को भी हॉस्पिटल में भर्ती भी कराना पड़ गया था, ऐसा भी मामला निकल के सामने आया। तो वैक्सीन को लेकर साहब आपको हर एक अपडेट दूंगा, जिम्मेदारी के साथ दूंगा, बार बार दूंगा, लगातार दूंगा, आप सपोर्ट देते जाइए। आप में से कई सारे लोगों ने, 99% लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, कर लो, अभी कर लो, क्योंकि मुझे व्यूज़ का भूखा नहीं हो। आपको जानकारी अगर आज मिल रही है तो आपको आज ही पता होनी चाहिए। अगर जानकारी आपको दो महीने बाद मिले, एक महीने बाद मिले, तो जानकारी का मतलब ही क्या रह जाता है। इसीलिए इंस्टेंट हर रोज मैं वीडियो बना रहा हूं, हर रोज। मेरी हिम्मत नहीं है कि मैं रोज एक वीडियो बना सकूं, मेरे पास मैन पावर ही नहीं है, अकेले काम कर रहा हूं, वन मैन आर्मी भैया। आपको सपोर्ट करना पड़ेगा फाइनेंशियली भी और इमोशनली भी। अब डॉक्टर विश्वरूप रॉय चौधरी को लेकर मैं चैनल पे आ रहा हूँ, ठीक है, आप सपोर्ट कीजिए, बाकी मैं देखता हूँ सिस्टम से कैसे लड़ना है। आप INI news India के पास आए हैं, किसी एन टू वन टू के पास नहीं है, पहली बात। दूसरा, तांडव की जो वेब सीरीज है ना, वो मैंने देखी कल, और कंट्रोवर्सी बहुत चल रही है, मेरे देखने के बाद नहीं, मेरे देखने से पहले भी चल रही है। उसमें कहा गया है कि भैया, पहले तो मैं आपको बता दूं मेरा एक्सपीरियंस क्या रहा। अब मैं कह रहा हूं कि मैंने तांडव जैसी वेब सीरीज आखिर देख क्यों ली, क्यों देखी, क्या खाया था सुबह उठ करके, सुबह उठते किसकी शक्ल देखी थी या फिर किसका स्मरण किया था, मैं वो सोच रहा हूं। बहुत मुझे व्यक्तिगत तौर पर ज़्यादा खास लगी नहीं, बाकी आप लोग देख कर डिसाइड करेंगे बात अलग है, लेकिन देखने से पहले अगर डिसाइड कर लें तो आपका टाइम बहुत बच जाएगा। तो धार्मिक भावनाओं को लेकर के आहत हो आहत होने वाली जो बात है, तो वो कुछ एपिसोड वन में है जहां स्टेज शो चल रहा था, तो एक शिव जी बने हैं और दूसरे एक और भगवान बने हैं, तो बोले कि राम जी की लोकप्रियता बढ़ती जा रही शिव जी, तो शिव जी ने फिर काउंटर किया, तो इस तरह की बात चल रही है, तो सब चीज़ें हो रही है उसमें। तो बोले धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाया गया। वहीं एफ आई आर हुई है बिहार में भी, मुजफ्फरनगर है, मुजफ्फरनगर है शायद, वहाँ पर 98 लोगों के खिलाफ, 92 या 98 लोगों के खिलाफ एफ आई आर की है, जो फिल्म को बनाने में और काम करने वाले सभी लोगों पर एफ I R कर दी है। और कहा गया है कि भैया इन्होंने सब हमारी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाया है और भेदभाव को बढ़ावा दिया है। अब देखो, मिनिस्ट्री भी इसमें आप रोल्स का इन्वॉल्व हो चुका है। मिनिस्ट्री ने जो बैठक हुई थी, उस बैठक में कहा था कि ओटीटी प्लेटफॉर्म पे दिखाई जाने वाले जो कंटेंट हैं उसको लेकर के सेल्फ रेगुलेशन कोड बनाए, और अगर ओटीटी प्लेटफॉर्म अपने सेल्फ रेगुलेशन कोड नहीं बनाता है तो फिर सरकार कोड बनाने पर विचार कर सकती है। ठीक है, मंत्रालय के जो सूत्र हैं वो कहते हैं कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के साथ कुछ जिम्मेदारियां भी निहित हैं, क्रिएटिव फ्रीडम के नाम पर कानून व्यवस्था को बिगाड़ा नहीं जा सकता। मंत्रालय के सूत्रों ने माना है कि कोरोना आपदा के कारण ज्यादातर ओटीटी पर ही चीजें रिलीज हो रही हैं, फिल्म रिलीज हो रही हैं। अगर ये थिएटर में या फिर टीवीज में या फिर इसमें टीवी पे अगर रिलीज होती तो ये सी बी एफ सी और केबल टीवी रेगुलेशन एक्ट के कंटेंट गाइडलाइंस का पालन करना होता, यानी थिएटर और ओटीटी के लिए अलग अलग स्टैंडर्ड नहीं हो सकते हैं।
तो आप लोग समझ सकते हैं। तो यहाँ पे जो कंट्रोवर्सी हो रही है ना, आप इस कंट्रोवर्सी में शामिल होंगे। आप कहेंगे देवी देवताओं का अपमान किया जा रहा है, नहीं किया जाना चाहिए था। और ईश्वर का ईश्वर का अपमान तो करना बहुत आसान है, हिंदू देवी देवताओं का अपमान करना बहुत आसान है। कभी आ, इस्लाम के ईश्वर का, भगवान का, उनने उनके अल्लाह का अगर ऐसा कुछ अपमान किया होता तो उनको अपनी औकात पता चली होती। ऐसी कुछ बातें चल रही होंगी आपके अंदर, और कुछ लोग कह सकते हैं कि भैया इतने पढ़े लिखे लोग इतने बेवकूफ़ी क्यों कर दी, ये इतने प्रिविलेज लोग हैं कि इनके साथ कुछ हो नहीं सकता, है ना। ये सारी बातें भी आपने सोची भी होगी, है ना। और कोई कुछ कहेगा कि यार देश के अंदर माहौल वैसा नहीं है जैसा माहौल हुआ करता होगा कभी, तो ऐसे डायलॉग रखने की आवश्यकता क्यों है, है ना। ऐसी सारी बातें आप सब करेंगे, मैं भी करूंगा। कल कोई दूसरा मुद्दा आएगा हम वहां चल देंगे। आज का मुद्दा भटका दिया, जबकि असल मुद्दा ये नहीं है। असल मुद्दा ये भी है कि किसी के भगवान, देवी देवता, ईश्वर, गॉड, अल्लाह का मजाक कोई किसी को बर्दाश्त नहीं करना चाहिए, चाहे मैं किसी और धर्म का सही, आप और किसी धर्म का सही। हमें रुचि अभिरुचि नहीं दिखानी है, हमें सबको अपोज करना चाहिए, हमें साफ तौर पे कहना चाहिए अभी हमें किसी का भी नहीं करना चाहिए अपमान, सबका सम्मान करना चाहिए। और मैं INI news India एक चैनल खोलूंगा जहां मैं धर्म को लेकर बातचीत करना चाहता हूं आप सभी से, और आपको मैं शामिल करूंगा, धर्म के बारे में समझाऊंगा और हम और आप मिलकर बैठ के समझेंगे बहुत साइंटिफिक चीज़ें लेकर। साइंस और धर्म में बहुत बड़ा अंतर है या नहीं है, ये सारी बातें मैं समझाऊंगा, ठीक है। तो फिलहाल आप मेरे साथ इमोशनली और फाइनेंशियली तमाम तरह से जुड़े रहिए, क्योंकि आवश्यकता आपको मेरी भी है, मेरी आपको भी है। फिलहाल बस वीडियो में सिर्फ इतना ही। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार। वाकई दिन में एक वीडियो डालना मेरे लिए बहुत बड़ा चैलेंज है दोस्तों, बहुत बड़ा चैलेंज है, but still I love my audience. प्यार।